चलिए पढ़ते हैं फोर्थ सवैया। काननी दे अंगूरी राही वो, जब ही मुरली धुनी मन बजई है, मोहनी तानन सो रस खानी, अटा चढ़ी गोधन गई है तो गई है। टेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काल ही कहो कितनो समझे है। मारी वा मुस्की मुस्कानी संहारी, न जई है न जई है न जई है। इस सवैये में गोपियों की विवशता का वर्णन किया गया है। प्रस्तुत पंक्तियों में रसखान जी कृष्ण की मुरली तथा मुस्कुराहट का वर्णन कर रहे हैं। कवि गोपियों के विवशता का वर्णन करते हुए कह रहे हैं कि गोपियाँ कृष्ण के प्रेम को चाह कर भी नहीं भूल सकती। चलिए देखते हैं इसका अर्थ। प्रस्तुत पंक्तियों में गोपियाँ कहती है कि जब कृष्ण की मुरली की मधुर आवाज़ गूंजेगी तो वे सभी अपने अपने कानों में उंगली डाल लेगी ताकि उन्हें कृष्ण की मुरली की धुन सुनाई न पड़े, क्योंकि कृष्ण की मुरली की धुन सुनकर गाय भी मग्न होकर गाने लगती है। ब्रजवासी कह रहे हैं कि जब कृष्ण की मुरली की धुन ब्रज के वातावरण में गूंजेगी तो उसकी धुन तो उसकी धुन सुनकर गोपियाँ अपनी मुस्कान नहीं संभाल पाएगी और उस मुस, उस मुस्कान से यह ज्ञात हो जाएगा कि गोपियाँ कृष्ण से प्रेम करती है। गोपियों की विवशता का वर्णन रसखान जी ने कितनी अच्छी तरह अच्छी तरह से किया है। यहाँ यह कविता आपकी कंप्लीट होती है।